नमस्कार, मैं प्रगति पाटिल आपका फिर से स्वागत करती हूँ मेरे चैनल में। आज हम देखने वाले हैं एक सुंदर केक। ये कस्टमाइज केक है और ये है Choco Oreo cake flavour का नाम जो है। आप देख सकते हैं इस पे सुंदर मैंने रोजेट्स बनाए हुए हैं और पूरा डिटेल दिया हुआ है मैंने इसमें क्या क्या चीज़ें यूज़ की है। तो देखिए ये मैंने रेडी आइसिंग का केक लिया हुआ है और अब इसको हम जो है कवर करने वाले हैं गनाश से। तो अब इसको हम कवर करेंगे गनाश से। प्रॉपर वे से हमको गनाश स्प्रेड करना है। गनाश स्प्रेड करने की ये सबसे इजी स्टाइल है जो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ, तो कोई भी इसको कर सकता है। तो देखिए इसको हमको प्रॉपर वे से केक पे पूरी तरह से स्प्रेड करके लेना है और फिर इसको हम जो है पैलेट नाइफ़ की मदद से इसको धीरे से स्प्रेड करेंगे। पैलेट नाइफ़ एकदम धीरे से पकड़िए जिससे वो गनाश केवल टॉप पे केक पे स्प्रेड हो। तो जब तक गनाश स्प्रेड हो रहा है मुझे एक आपको रिक्वेस्ट करनी है, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मैं अभी आपके लिए नए केक की सीरीज़ लेके आने वाली हूँ। तो जो शुरुआत है हम ये Choco Oreo cake से करने वाले हैं। तो देखिए अब इसको हम आर्टिफिशियल ड्रिपिंग दे रहे हैं, जहाँ पे अभी ड्रिप्स नहीं गिरे उसको हम अभी मैन्युअली ड्रिप दे रहे हैं। तो देखिए कितना सुंदर मैंने इसको कवर किया हुआ है, ड्रिप्स भी बहुत अच्छी आई है। तो अब ये तो है अपना एक पैटर्न है, मतलब ये ऐसा भी बेकरी में आपको सर्व किया जाता है, जस्ट बॉर्डर कर दो और इसको सर्व कर दो। बट हम इसके ऊपर जो है एक फ्लावर डिज़ाइंस बनाने वाले हैं। तो देखिए फ्लावर्स को भी हर जगह साइड से परफेक्ट आने के लिए हमको किस तरीके से करना है, ये आपको मैं एकदम सिंपल ट्रिक दिखा रही हूँ जो अभी तक किसी ने आपको बताई नहीं होगी। एकदम इजी वे है, इससे हर जगह पे इक्वल डिस्टेंस पे फ्लावर्स जो है हम बना सकते हैं। तो देखिए ये ऐसे मैंने सुंदर फ्लावर्स बना लिए हैं। ये टू लेयर फ्लावर्स है, देखने में बहुत सुंदर लगते हैं और केक भरा हुआ लगता है। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है। मतलब इस स्टेज पे भी आप इसको कस्टमर को दे सकते हैं, पर मेरे कस्टमर की कस्टमाइज डिज़ाइन है, उनको ओरियो बिस्किट्स का टॉपर्स चाहिए, इसके लिए इसको हमको और थोड़ा सा डेकोरेशंस करना है। तो देखिए ओरियो बिस्किट्स हैं, इसको अपने को अलग अलग इंटरवल्स पे, मतलब थोड़े थोड़े स्पेस छोड़ के जो है अपने को लगाने हैं। तो देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा गैप रख के इसको ऐसे लगाए हैं, तो कितने सुंदर दिख रहे हैं कि एकदम रिच लुक आ गया इसके ऊपर। और जो है अभी हम इसको बॉर्डर कर लेंगे। कोई भी केक जो है बॉर्डर के बिना अधूरा रहता है, तो बॉर्डर की वजह से उस केक को और अच्छा फिनिशिंग टच आता है। तो देखिए हम इसको अच्छे से बॉर्डर कर लेंगे।
तो अब देखिए बॉर्डर हो गया है और कस्टमर ने इस पे अपना नाम लिखने बोला हुआ है। जैसे कि मैंने आपको बताया कस्टमाइज केक है, तो नाम कैसे लिखने का ये भी तरीका मैं आपको दिखा रही हूँ कि पाइपिंग बैग में हमने इसमें वाइट ग्लेज लिया हुआ है और वाइट ग्लेज से हम इस पे नाम डाल रहे हैं। एकदम सिंपल तरीका आपको दिखा रही हूँ कि कोई भी बिगनर भी है तो भी वो आराम से केक पे इतना सुंदर नाम डाल सकता है। एकदम इजी तरीके से पकड़ने का तरीका भी आपको दिखा रही हूँ मैं, तो ज़रूर ट्राई करिए। और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो देखिए ऐसे हमने इसको सुंदर उस कस्टमर का नाम लिख दिया हुआ है। अब इसको जो है हमको थोड़ा सिल्वर बॉल्स और गोल्डन बॉल से हम इसको डेकोरेट करेंगे। अब हर केक के ऊपर मैं दो हार्ट्स बनाती हूँ, मुझे बहुत पसंद आते हैं दो हार्ट्स बनाने के लिए। तो ये एक मेरा पैटर्न है। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है। और इसके ऊपर एक हैप्पी बर्थडे का हम टैग डाल देंगे, जिससे वो केक एकदम स्पेशल दिखेगा अपने आप ही। जैसे क्या टैग हमेशा सब लोग लगाते, लगाने से ये ऐसे कटिंग अपन डायरेक्ट रखते हैं ना तो और अच्छा लुक आता है। तो देखिए अब इस पर हम थोड़े से स्प्रिंकलर्स ऐड कर देंगे तो उसका रिचनेस और बढ़ जाएगा। चॉकलेट एकदम परफेक्ट जैसे बेकरी में मिलता है आपको, वैसा केक हम घर के घर में बना सकते हैं। तो देखिए आप भी ज़रूर ट्राई करिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना भूलिए मत। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ में, तब तक देखते रहिए और बाय बाय।